Android 11 के बाद Samsung Galaxy M51 को आ गया है एक brand new update. Almost one GB का है और सिक्योरिटी पैच इसमें आता है फर्स्ट जून 2021 का। इसकी सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा और अपडेट में क्या-क्या नए फीचर आएंगे वो भी बताऊंगा, क्या आपको ये करना चाहिए या फिर नहीं। तो नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? ऑफकोर्स बहुत बढ़िया ही होंगे। तो इसमें आपको मिलता है सिक्योरिटी पैच लेवल फर्स्ट जून 2021 का। एंड्रॉयड 11 पर भी वीडियो बनाया था, वो नहीं देखा तो देख सकते हो आप। और इसकी साइज़ है 952.61 MB। जी हाँ, अपडेट करने से पहले ध्यान रखिएगा कि आप जब अपडेट करोगे थोड़े सेटिंग्स चेंज हो सकते हैं और आप कोई भी कॉल वगैरह नहीं कर सकते हो, इमरजेंसी कॉल भी नहीं कर सकते, इसलिए अपडेट उसके बाद ही करना। चार्जिंग आपकी थोड़ी एक थर्टी टू फोर्टी परसेंट के अराउंड होनी चाहिए बैटरी, तभी अपडेट करना, क्योंकि अपडेट में फ़ोन हीट होता है और बैटरी भी ज़्यादा जाती है। तो अब देखेंगे अपडेट ख़त्म होने के बाद इसमें क्या-क्या नए फीचर्स आ गए हैं। तो दोस्तों अपडेट कंप्लीट हो गया है, अब सब कुछ बताता हूँ आपको। पहला तो जो Quick Share है हमारा वो इम्प्रूव हो गया है, यानी कि जो गैलेक्सी डिवाइस के बीच में शेयरिंग है, होती है फाइल्स की, तो वो इम्प्रूव हो गई है। माइनर इम्प्रूवमेंट्स है Quick Share में, इतना कुछ नहीं। ऑफकोर्स सिक्योरिटी इंप्रूव हो गई है। 360 audio नाम का नया फीचर आ गया है इसमें, जो आपके गैलेक्सी बड्स है उनके साथ जो डॉल्बी हेड ट्रैकिंग टेक्नोलॉजी नाम की एक आती है। मतलब क्या, आप मतलब अपने सर का डायरेक्शन जहाँ भी घुमाओगे वैसे ही साउंड का डायरेक्शन भी आपके तरफ ऐसे कस्टमाइज़ हो जाएगा। मतलब 360 audio जो है वो एक बेहतरीन फीचर इसमें ऐड हो गया है, अभी आया है। और मेन फीचर इसमें आ गया है गूगल के RCS, यानी कि रिच कम्युनिकेशन सर्विसेज। बताता हूँ सब कुछ क्या है वगैरह। जो मैसेजेस होते हैं उनमें होता है ये। और इसके SMS जो होता है अपना नॉर्मल, उससे बहुत ज़्यादा एडवांटेज होते हैं, जैसे कि कैरेक्टर लिमिट वगैरह नहीं होता इसमें। लार्जर साइज़ के फाइल्स भी आप इसमें सेंड कर सकते हो। टाइपिंग इंडिकेटर दिखते हैं आपको। ग्रुप चैट ज़्यादा बेटर होता है, वाईफाई का सपोर्ट आता है। और हाँ, अपना जो वन टू वन चैट्स होते हैं उसमें एंड टू एंड एनक्रिप्शन आता है। जी हाँ, अब वो कैसे एक्टिवेट करना है वो देखते हैं। मैसेजेस में जाइए, यहाँ पे आपको 3 डॉट्स पर क्लिक करना है और सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में आपको चैट सेटिंग्स में जाना है। और अगर आपका जियो का सिम है अब, तो जियो के सिम में आपको कुछ ऐसा दिखेगा, एडवांस्ड कॉलिंग एंड मैसेजेस। अगर एयरटेल या फिर किसी और ब्रांड का सिम है तो यहाँ पे आपको RCS यानी कि रिच कम्युनिकेशन सर्विस, ये ऐसा फीचर यहाँ पे दिखेगा। जियो है तो ये दिखेगा। इसको बस एनेबल कर देना है आपको और आपका शुरू हो जाएगा। सारे फीचर्स वगैरह आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं बहुत सारे फीचर ऐड हो गए। यही मैंने अभी सब शॉर्ट में बताया। अगर आपको यहाँ पे RCS या फिर जियो का सिम है तो एडवांस्ड कॉलिंग एंड मैसेजिंग ऐसा नहीं दिखा तो फिर एक काम कीजिए, सेटिंग्स को ऐसे प्रेस कीजिए, आई बटन को क्लिक कीजिए यहाँ पर जो आपको दिखता है, और यहाँ पे आपको जाना है स्टोरेज में, और स्टोरेज में क्लियर कैश और क्लियर डेटा कर दीजिए, फिर बंद कर दीजिए और फिर फ़ोन को रिस्टार्ट कर दीजिए। और फिर रिस्टार्ट होने के बाद मैसेजेस ऐप खोलिए और फिर थ्री डॉट्स पर जाइए, तो वैसे तो होना ही चाहिए। Bloatware की अगर बात करें तो Bloatware दो ऐप्स आए हैं, पहला तो बायजूस का और जोश नाम का एक ऐप आया है, दोनों भी अनइंस्टॉल आप कर सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं है। ये देख लिया, ये देखिए, और कोई Bloatware नहीं आया है, बस ये दो नए ऐप आए थे जो अनइंस्टॉल हो जाते हैं। तो क्या ये अपडेट आपको करना चाहिए? जी हाँ दोस्तों, थोड़ा बड़ा अपडेट है इसलिए स्टोरेज आपका चेक कीजिए और फिर कीजिए, सिक्योरिटी इंप्रूव होती है और नए फीचर्स है, तो आप कर सकते हैं, बहुत मस्त अपडेट है। फिलहाल वीडियो में इतना ही है, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना जिनके पास samsung का galaxy M51 है या फिर इन फीचर्स के बारे में उनको जानना है, इस अपडेट के बारे में उनको जानना है। कुछ भी डाउट्स हो तो नीचे कमेंट ज़रूर करना, मैं आपकी मदद ज़रूर करूँगा। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे ही मस्त वीडियो के लिए। हमारा इंस्टाग्राम अकाउंट भी है, उसे भी आप फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे भी बहुत मस्त मस्त चीज़ें करते हैं। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।